तो आज मैं कमला गेम का सारा achievement का unlock करने वाला हूँ और इसके बाद steam से एक refund भी लेने वाला हूँ यानि कि सारे पैसे वापस लेने वाला हूँ steam में अगर तुम कोई गेम को 2 घंटे से कम खेलोगे तो तुम उस गेम का refund ले सकते हो तो क्या मैं सारा achievement unlock करने के बाद पैसे वापस लेपाऊंगा शुरू करते हैं तो फर्स्ट जो achievement है इसका नाम है lore master एर इसमें मुझे जितने सारे notes से इस game में सब को पढ़ना होता है गेम के शुरू में एक note है जो यूजरली बहुत सरे लोग मिस कर देते हैं यह वाला note यह अगर पढ़ लूँगा तो वाकी note तो इसली मिल नहीं जाएंगे यहाँ पर एक ही run में मैं तीन achievement trigger करने वाला हूँ एक तो यह हो गया lore master उसके बाद एक के the collector इसका मतलब सारा पुतलों को मैं collect करूँगा and this defyre इसका मतलब ना मरके मुझे कमला गेम को complete करना होगा तो यहाँ पर मैं game को भी complete करूँगा और पुतली को भी collect करूँगा यहाँ से मुझे एक पुतला मिला है और एक जो note है वो मिलता है मुझे इस वाले room पर यहाँ पर आना है और bathroom के अंदर जाना है तब मुझे मिलेगा वह वाला note यह second note मैंने यहाँ से पढ़ लिया है bathroom में वैसे भी कुछ है नहीं तो इस घर के main hall में आ जाता हूँ और यहाँ पर भी ढूने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर मिलता है मुझे तीसरा note और एक पुतला है जो इसमें मिलता है इन पुतलों का और जो notes का location है वो एकदम सेम रहता है हर वक्त एक ही जगा पर spawn होता है दूसरे जगा पर spawn नहीं होता है और एक note मुझे मिलता है यहाँ पर इसको भी पढ़ लेता हूँ salt को मैं अभी place नहीं करूँगा क्योंकि पहले मुझे पुतलों को और जो notes है उनको collect करना होगा उसके बाद मैं salt को place करके एक game को complete करने के बारे में सोचूँगा इस वाले room पे मुझे और एक पुतला मिलेगा कोने में जाके यह मिल चुका है तीन पुतले मिल चुके हैं और चाहिए मुझे 5 यहां पर इस वाले बकसे में कुछ भी नहीं मिलता है लेकिन note यहां पर एक मिल जाता है अब मुझे इस room पे घुचना होगा इस room पे दरवाजे के पीछे है एक पुतला जिसको मैं ले लेता हूँ अगर एक room पे तुम्हें पुतला मिल गया तो वहाँ पर note नहीं मिलेगा अगर note मिल आ तो पुतला नहीं मिलेगा ऐसा होता है एक ही room पे दो चीज़े नहीं होते है अगरवती वाले room पे यहां से अगरवती भी ले लूँगा और note को भी पढ़ लूँगा जो दिवार पे लागा हुआ है एक पुतला भी मिलेगा मुझे bathroom से तो इसको भी मुझे collect कर लेना है अब बस मुझे basement को खोलना होगा अब इस Kalash को place करने के बाद मुझे खोपड़ी मुझे यहां पर इखुले में मिल जाता है and first achievement complete the collector यहां से और एक note मिलता है लेकिन actually मैं भूल गया था एक note को पढ़ना वह note game के starting में होता है तो फिर से मैं यहां से निकलता हूं और game के starting में जाता हूं and यहां पर table में एक last note है जिसको पढ़ते ही the lore master का achievement unlock हो जाता है अब म प्लेस करते ही unlock हो चुका है the death defier achievement अब मैं ult effort करके game को close कर दूँगा क्योंकि मेरे पाँ ज्यादा time नहीं है 2 घंटे का ही time है अपर next achievement है उनको unlock करने के लिए फिट से game को चालो करूँगा तो इस run पे मैं कुछ और try नहीं करूँगा बस एक ही achievement को the perfect ritual one of the hardest achievement इस run पे time का कोई limit नहीं है तो मैं अराम से हर इक room को check करता हूँ कहाँ पर salt कहाँ पर चाबी है हर चीज़ को मैं पहले ढूंडता हूँ उसके वाद एक इकर की चीज़ों को place करता हूँ salt तो मुझे मिल चुका है लेकिन अभी तक मुझे डोर की की नहीं मिली है लेकिन मैं यहाँ पर salt को place करूँगा प्रेस करके यहां से निकल जामगा अब बस मुझे कमला से सामने आगे बस एक बार मुझे spot कर लिया तो यह बहला achievement बेकार हो जाएगा यह उसली गेम को complete करने क मुझे सारे achievement को complete करना होगा और refund भी लेना होगा जल्दी से करते तो इसको place place करने के बाद मैं जल्दी से भाग भी जाओंगा एक्चलिए यह वाला achievement बस देखने में hard लगता है लेकिन अगर तुम्हें game को speed and किया होगा तो तुम्हें यह वाला achievement achieve करने में ज्यादा महनत नहीं लगी क्योंकि बस तुम्हें कमला से बचना होगा कमला के सामनी नहीं जाना होगा और कमला को trigger नहीं करना होगा इस प्रेयर के थाली को में ले जाता हूँ और प्रेयर के थाली को यहां से place करने के बाद में basement में खुच जांगा बहुत ही चल्दी से उनको एक ही बारी में complete करने की कोशी करूंगा अंडुलेंटिंग जिसमें कमला बीस बार मेरे पीछे घुमेंगी अनकैचेबल जिसमें कमला को मैं फैले पर करूंगा और कमला मेरे पीछे जब भागती रहेगी तब मैं कमला से बच के निकल जाओंगा एड़ देट दोर जिसमें मैं लास्ट डे में कमला से बचूंगा एंट दा ओल नोईंग यह मुझे लगता है सबसे मुश्किल एजिवेंट है क्योंकि यहां पर मुझे तु उपके से कुछ कॉम्बनेशन करने की कुशिश किया जिसमें यह वला अच्विमेंट अनलॉक हुआ नहीं तो इसको मैं साइट में रख देता हूं और बागी तीन अच्विमेंट को कंप्रिट करने के लिए आगे जाता हूं लास्ट डे में अगर मुझे कमला को कंप्रिट आगे तब यह वला अच्विमेंट अनलॉक हो सकता है लेकिन उसे पहले बागी दो एकिवमेंट जो है अनलेलेंटिंग एंडान कैचे बल्ल इसको मुझे ट्रिगर करता हो स्ब्रीड जिसमें मुझे बस कंपला को सामने जानी जरुद नहीं है इसमें मुझे अंगला के साम आगे बढ़ना होता है तब तुम कमला से भी ज्यादा फास जा सकते हो तो इसी स्ट्राडीजी को यूज़ करके मैं बार बार कमला के सामने जाओंगा और ऐसे दस बार कमला से बचके एक जगा पे छुप जाओंगा तो इससे दा अनकैचेबल यह वाला चीपन अनलोग होगा कमला इदर से आ रही है तो यहाँ पर ख़रा रहता हूँ देख लिए कमला ने अब बस 45 डिग्री एंगल पे W और A दबाके में आगे जाना हूँ और जल्दी से यहाँ पर छुप जाओंगा ऐसे मुझे बस 10 बार करना होगा बेट पर चुपना होगा कबर पर चुपना अब देखो पता चल गया अब मैं जल्दी से भागोंगा और चुप जाओंगा अब यहाँ पर खुसते ही अच्पन अन्लॉक्ट अब बस मुझे कमला से लास्ट टेम बना होगा तो अन्लेंटिंग वाला एच्पन भी अनलॉक हो जाएगा अद यह अनलॉक हो चुका है मैं अब आता ही नहीं है तब मैं याद करता हूं कि यह सेकंड डेता लास्ट ही नहीं और पहले की तरह फिर से मुझे गंगा जल को यहाँ बर प्लेस करना होगा जिससे की यह वाला चीवन अनलॉक हो जाएगा एट टेट स्टोर और सारे एक चीज़ करना बागी है वह है रिफ करने के लिए मुझे एक रीजन भी देना पड़ता है जो मैं लिखूंगा टूइजी और सब्मिट रिक्वेस्ट एंड कुछ गंटों बात मेरे पास एमेल आता है कि मेरा रिफंड रिक्वेस्ट एक्सेट हो चुका है अब पैसे मेरे एकान में वापस आने वाले है तो यह